एक साल में सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय की सैलरी कैसे और कितनी बढ़ती है? तो दोस्तों ध्यान से समझना, किसी भी स्टेट या centralgovernment employee की सैलरी साल में तीन बार बढ़ती है। पहला होता है एनुअल इंक्रीमेंट, जो कि फिक्स होता है तीन परसेंट का किसी भी रैंक के एम्प्लॉय या ऑफिसर के लिए, और साल में दो बार मिलता है महंगाई भत्ता, जिसको डीए कहा जाता है, जनवरी और जुलाई में। अब सैलरी कितनी बढ़ती है वो आप ध्यान से समझना। मान के चलिए बेसिक पे है चालीस हजार, उस पर लगने वाला एनुअल इंक्रीमेंट तीन परसेंट बारह सौ रुपये, तो नई बेसिक पे हो गई इकतालीस हजार दो सौ। इस इकतालीस हजार दो सौ पर जनवरी में लगा डीए चार परसेंट, ये हो गए सोलह सौ अड़तालीस। फिर जुलाई में डीए लगा चार परसेंट, ये सोलह सौ अड़तालीस। ये दो बार डीए और एक बार एनुअल इंक्रीमेंट को जोड़ने के बाद ये होते हैं चौवालीस सौ छियानवे। ये एक रेशियो है। बेसिक अगर चालीस हजार से कम है तो सैलरी से कम बढ़ेगी, और बेसिक इससे ज़्यादा है तो सैलरी से ज़्यादा बढ़ती है। यही रेशियो होता है सैलरी का।